देखिए प्रेम भाव का चमतकार क्या होता है जिसके प्रती प्रेम भाव हो उसका चमतकार क्या होता है दो भाई दोनों अलग-अलग सहर में रहने वाले दोनों का कारोबार अलग-अलग पिता जी की मृत्ति हो चुकी पिता जी ने दोनों भाईयों को अपने हिसाब से जो अलग अलग रहते थे किसी प्रकार का लेन देन इस तरह का किसी को नहीं था सही होग ऐसा बना कि एक भाई को सेर बजार में भारी नुक्षान हो गया दूसरों की शला से उसने ज़्यादा रकम लगा दी और नुक्षान हो गया अब नुक्षान बड़ा लेंदार उसके सिर पर चलने लगे उतनाओं पर रहने लगा अब किसी को बोलने के भी हिम्मत नहीं ऐसे मौके में बोले कैसे और बोले तो कोई जल्दी से बरोसा भी नहीं करता बड़े भाई को कहीं से पता लगा पता लगा मेरा भाई परिशानि में है और बड़ी देंदारी उसने कर लिये उसने अपनी धरम पत्नी से بتाया धरम पत्नी ने कहा आज हम लोगों के पास सभ कुछ है भाईया संकट में इस समय हमें उनकी सहायता करनी चाहिए इस घली में सहायता ना करे तो हमारी संपत्ती किस काम की उसने गाँ ठीक उसने कुछ पैसे लिए कुछ पेपर्स लिए टिकेट बनाई बिना सूचना के पती पत्नी दोनों अपने भाई के घर चले गए अचानक भाई को आया देख भावी के साथ वाश्चर चकित हो गया लेकिन प्रेम भाव भरा हुआ था चरनों में बिच गया घर ले आया अंदर बैटने के बाद बला भाई आप आये तो कम से कम सूचना तो देते अचानक कैसा है बले भी सूचना की बात नहीं है मुझे लगा इस समय तुमें हमारी बहुत जरूरत है और मुझे तुम्हारे पास सुना चाहिए चलो उससे पूछा क्या बात है तुम्हारे बारे में कुछ चाहें सुनने में आई सब कुछ ठीक तो है टाल मटल करने लगा जब टाल मटल करने लगा तो बड़े भाई ने बड़े दिलता से कहा कि इस समय टालमटल करने की बात नहीं है जो वास्तविकता है यह बताओ मुझे इस बात का दुख है कि यह बाते मुझे दूसरों से सुनने को मिली यदि यह बात तुमने बताया होता तो हमारे घर की इज़द बाहर नहीं जाती बताओ, हम सब समस्या का निप्टारा करेंगे, ऐसी कोई समस्या नहीं, जिसका कोई शालुशन नहीं निकलता, भाई के दबाओ, और प्रेम से प्रेरिद होकर, उसने अपनी सारी भेद दे दिये, जो वास्तविकता थी बता दिये, उसने सब चीजों को नोट किया, बला कुल इतना ही है, बला इतना ही है, एक लंबी रासी थी, उसने दूसरे दिन सब को बलाया, और सब को बलाने के बाद कहा, आप सब का जितना जितना है, आपका इतना वाकी, इतना वाकी, सब ने बला हाँ बाकी है, ठीक है, ये जो भी बाकी है, आपने इसको दिया है, इसे मैं च चुका रहा हूँ चेक बुक लेकर आये था लेकिन आज के बाद आप भाई को कुछ और नहीं देंगे और देंगे तो उसका जवाबदार हम नहीं उनने सब का जो देंदारी थी चुका दी और उसके बाद भाई को सफ़त दिलाया कि अब इस तरह का कोई धंदा नहीं करेंगे और ब्यापार के लिए उसे और रुपे दिये बोले एक बार गलती से सीख लो तो बहुत कुछ होगा अब आइंदा कभी मत करना भाई आप समझ सकतें क्या इस्तिती रही होगी यह घटना पती पतनी ने आकर की मुझे सुनाया था तो यह ऐसी इस्तिती और वो भाई आज पूरी तरह से अपने भाई का दिवाना हो गया यह किस वज़े से प्रेम भाव के करन भाई भाई के मद ऐसा प्रेम अक्सर उल्टा देखने को मिलता है अगर बड़ा भाई संपन है और छोटे भाई को नुक्सान हो रहा है तो सबसे पहले बड़ा भाई अपना किनारा काटता है और यह देखता है कि मेरा अगर कुछ रकम फसा है तो कैसे मंगा ले कहां अपना प्रेम पर पेगा यह द्रिष्टी अपने अंतरंग में विक्षित होनी चाहिए तो प्रेम भाई को बढ़ाओ हमारे संबंद प्रेमा पूरित हो प्रेम तब बढ़ता है जब हम सयोग देना चाहते हैं सयोग देते हैं प्रेम तब बढ़ता है जब हम एक दुसरे का सम्मान करते हैं, समाधर करते हैं प्रेम तब बढ़ता है जब हम एक दुसरे की सेवा के लिए तत्वर होते हैं और प्रेम तब बढ़ता है जब हम एक दुसरे के गुनों की प्रसंसा करते हैं हम सहयोग दें, सम्मान करें, सेवा करें, और आउशर पर प्रसंसा करें.